नमस्कार, हार्दिक अभी नंदन आप सभी का CIT-NCRT द्वारा प्रसारित आज के लाइव इंटरेक्टिव सत्र में आप हमें देख रहे हैं, हमें हमारे बहुत से माध्यमों के जरीए और मैं श्रुजन राजपूत एक बार फिर से अपने सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ NCRT के विभिन माध्यमों से आज हम पढ़ेंगे बच्चों हिंदी की ये एक संस्मरण जो कि हम जानते हैं कि हिंदी की बहुत सी विधाओं में से बहुत खास है अगर हम गद्य विधा को समझना शुरू करते हैं तो हम संस्मरण को समझना शुरू करते हैं और ऐसे में जो आज का विशे है वो बाके ही बहुत खुबसूरत है ये है विशे गिल्लू जो कि लिखा है महादेवी वर्मा ने आप सबी जरूर जानना चाहते होंगे कि कौन है ये गिल्लू और महादेवी वर्मा जो कि हम सभी की चहीती लेखी का है उनको पढ़ना, उन्हें जानना हम सभी को बहुत पसंद है तो ऐसे में क्या लिखती है महादेवी वर्मा गिल्लू के बारे में ये कौन सी यादे हैं जो आज उनकी हम आज समझने जा रहे हैं इस सत्र के माध्यम से आप सभी को बता दूँ कि जब आप इस शीशक को सुन रहे हैं जब इस संस्मरण को जानना शुरू करेंगे आप अपने वेबिन प्रष्णू को हमारे सत्र के साथ शामिल कर सकते हैं आप हमें कांटेक्ड कर सकते हैं हमारा फोन नंबर रहेगा 880-044-0559 या फिर आप हमें मे suggestion लिख सकते हैं और मेel के साथ हैं तो चलिए अब आपको परिषयत देती हूँ हमारे साथ आज की जो अतिथी जुड़ी है माम नमस्कार बहुत-बहुत स्वागत है आपका आप हैं हमारे साथ डॉक्टर वंदना शर्मा आप एंसी आटी के भाषा शिक्षा विभाग में असिस्टंट प्रोफेसर हिंदी क हमारे साथ डॉक्टर वंदना शर्मा माम है आप सभी को बता दूं कि माम आज हमें एक बहुत खूबसूरत शीर्शक पढ़ाने जा रही है तो सबसे पहले माम से ही जानते हैं कि माम कौन है ये गिलू महादेवी वर्मा का परिचय भी आप इसके साथ ही हमारे सभी छात्रो को दी और हां क्योंकि हम एक विधा को जान रही है जो ये करते हैं माई संस्मर्ण इसके बारे में भी बच्चों के जो जाननी की एक उच्षुक्ता है उसको भी हम जरूर बताते हैं और इस सत्र को शुरू करते हैं गिलू महादेवी वर्मा द्वारा लिखा गया संस्मरण हैं महादेवी वर्मा ने मेरा परिवार में यह लिखा है महादेवी वर्मा का परिचे हम सबसे पहले जान लेते हैं इनका जन्म उत्रप्रदेश के फर्रों का बाद में हुआ और यह हैं हिंदी साहित्य की छायवात की प्रमुक लेखिका के रूप में जानी जाती है इन्होंने गद्य और पद्य दोनों का लेखन कारे किया साथ ही इन्होंने प्रेम, करुणा और वेधना से सरोबार लेखन कारे किया इनको आधुनिक मीरा के नाम से भी जाना जाता है इनको यामा पर ग्यानपिट पुरुषकार मिला और इनके जो प्रमुक रतियां है निहार, रश्मी, नीर्जा, यामा, दीपशिखा और श्रंकला की कडिया निबंध है, स्मृति की रेखाएं और अतित के चलचित्र संस्मर इसके साथ ही गिल्लू एक कह सकते हैं कि गिल्लू एक गिलैरी का बच्चा है, जिसे लेखिका अपने उसको देखती है कि वह घायल अवस्ता में पड़ा हुआ है, कोहू द्वारा उसको चोच से मारा जाता है और वह घायल अवस्ता में पड़ा हुआ है, इस स्तिति को उससे एक तरह का जुडाव हो जाता है उस जुडाव को देखते हुए उन्होंने उनके साथ एक आत्मिय संबंद उनका स्तापित हो जाता है यह सारी घटना गिल्लू जो गिलैरी का बच्चा है उसके आसपास घूमती है और लेखी का जो है उनको पसुपक्षियों से इलकंट हो गया रानी हो गया गोरा हो गई तो गाय मोर आदी का चित्रन उन्होंने अपने लेखन कारिये में किया है गिल्लू उनके परिवार का सदश्य जैसा हो गया था फिर उसके बाद जब लेकी का दुर्गणना ग्रस्त हो गई का एक समय में तो गिल्लू उसी तरह का बात से जो लेकिका का हरदे है वह अभी भूत हो जाता है लेकिन जो गिलैरी है गिलैरी का जीवनकाल माना जाता है कि दो साल का होता है तो दोस अलप आयू में वह चला जाता है तो एक के लेकिका के मन में उसकी चले जाने की जो आहरती पहले से ही वो समाप्त वो पहले से ही आ जाती है कि अब जब इसने खाना पिना छोड़ दिया है तो यह अब इसकी अंतिम इस्तिती पर पहुंच अब हम पाट के कुछ संधर्व देखते हैं जिसके अंतरगत हमें पता चलेगा कि क्या क्या प्रसंग है और इस गिल्लू पाट का हमें महतु दिखाई पड़ेगा आईए देखते हैं सोन जुही में आज एक पीली कली लगी है इसे देखकर अनाया सी उस छोटे जीव का स्मर् जो इस लता की सगन हरितिमा में चित कर बेटता था और फिर मेरे निकट पहुशते ही कंदे पर कूद कर मुझे चोका देता था तब उसे कली की खोज रहती पर आज उस लगुप्राण की खोज है यह है जो लेखिका ने संस्मरा ने लिखा जब बाद में उनकी स्मृतियां अनसे जुढ चुकी थी और वह चला गया था तो बाद में उन्होंने लिखा तब वह कह रही है कि जो गिल्लू था वह सोन जुई की जो लटा होती है जुई की जो बैल होती है उस पे वह चलता रहता था या उस पे वह लुका-चीपी करता था वह उसमें कभी चिफकर जाता था तो वह तेह कि मुझे आज भी उसकी खोज रहती दी पर उस लगू प्राण की भी मुझे खोज यानि मुझे गिलु की बड़ी female है अगला प्रसंग, मेरे काग पुरान के विवेचन में अचानक बाधा आ पड़ी इलेकिका जो है गरंतों का अध्यन कर रही थी, तो वो कह रही है कि मेरे विवेचन में अचानक से बाधित हो पड़ा मेरा विवेचन, यानि मेरा पड़ना रुख गया क्यों कि गमले और दिवार की संदी में छीपे एक छोटे से जीव पर मेरी दरश्टी रुख गई जो गमला था और दिवार थी उसके बीच में वह जीव फस गया निकट जाकर देखा गिलैरी का छोटा सा बच्चा है जो संभवत गोसले से आकर गिर पड़ा है और कोवे जिसमें सुलब आहार खोज रहें जैसा कि कोवे की प्रकरती होती है अपना भोजन तलाशने की या कह सकते हैं कि कोवे जो होते हैं वो मानसारी होते हैं तो वह उस गिलैरी में अपना भोजन यानि उसको अपना भोजन बनाने की चेश्टा कर रहे थे काक द्वय की चोचो के दो घाव उस लगू प्राण के लिए बहुत थे अते वह निश्चेश्ट सा घमले में चिप्टा पड़ा था काक द्वय अर्थार्त कोवा कोवे की जो चोच थी उस लगू प्राण लगू प्राण बार-भार किसे कहा गया है उस गिल्लू को क्योंकि गिल्लू जो गिलैरी होती है उसका अकार छोटा होता है तो वो जो कोवे थे उसको वो मारने में लगे हुए थे लेकिन वह घायल हवस्ता में था इसलिए वह कुछ कर नहीं पा रहा था आगे उसकी जाती वाचक संग्या को हमने व्यक्ति वाचक का रूप दे दिया और इस प्रकार हम उसे गिल्लू कहकर बुलाने लगे मैंने फल रखने की एक हलकी डलिया में रूई बिचा कर उसे तार से खिडकी से लटका दिया जिस प्रकार घोसला लटका हुआ रहता है या कह सकते हैं कि पेड़ पर घोसला होता है उसी प्रकार लेखी खाने क्या किया एक डलिया में जो वह होती है डलिया टाइप की वह होती है जिसको हम टोकरी भी कह सकते हैं उसमें रूई डालकर उसको लटका दिया ताकि वो वहाँ से अपना विचरन कर सके या वहाँ पर रह सके तो वहाँ लटका दिया और उसके खाने का कुछ वहाँ प्रभंध कर दिया कभी में गिल्लू को पकड़ कर एक बंद लिफापे में इस प्रकार रख देती उसके दो पंजो और उसके सिर के अतिरित सारा लगूगात लिफापे में के वीतर बंद रहता लेकिका क्या करती कभी-कभी उसको लिफापे में भी बंद करके रख देती तो वह उसका सिर्थ भाहर रहता लेकिन वह आधा अंदर रहता इस अद्बुद स्तिती में कभी-कभी घंटों मेज पर दीवार की सहारे खड़ा रहकर वह अपनी चमकिली आँकों से मेरा देखते हैं जो छोटे बच्चे होते हैं उसी प्रकार गिल्लू की भी वही इस्तिती कि वह अपनी चमकती हुई आखों से लेकिका क्या करती है क्या कर रही है वो सारा क्रियाकलाब वह देखता रहता भूक लगने पर वह कभी चिक-चिक करके वह मुझे सूचना देता और जो गिलैरी होती है उसको काजू अत्यदिक प्रिया होते हैं तो काजू और बिस्कित मिल जाने पर उसे स्तिती से लिफाफे से बाहर वाले पंजो से पकड़कर उसे कुतरता इसी बीच इस घटना के मध्य लेकिका को मोटर दुरगटना से आहत होना पड़ा तो उनको अस् जब लोड कर आई तो गिल्लू की जो स्तिती थी जिसे होता है कि हमारे घर पे कोई बीमार हो जाए तो हमारी स्तिती बड़ी वह हो जाती है कि हम उसके लिए क्या करें कैसे करें तो वही गिल्लू की स्तिती थी जिल्लू ने लेकिका जब घर पे आई तो उसी प्रकार रहता शान्त किसी भी प्रकार के उचल खूद उसमें नहीं करता था और जब गिल्लू उसकी कभी कभी सिरहने आकर बेट जाता और कभी वह उसको तेजी से जब वह उसको देखती या कुछ कोई आ जाते बहार से तो वह गोसले में जाकर बेट जाता तो लेखी का कह रही है उन दिन मेरी एस वस्ता में वह तकीय पर सिरहने बेट कर अपने ननही ननही पंजो से मेरे सिर और बालों को इतने होले होले सहलाता रहता कि उसका एक घड़ उसका हटना भी जैसे परिचारिका होती है जो हमारी देखपाल करती है उसका हटना उसे उन्हें ऐसा लगता कि जैसे जो समवेदनाई हैं इस पतार की जो भावनाई हैं लेखिका की पशुपक्षियों के पृति वो महादेवी वर्मा में दिखाई पड़ती हैं महादेवी वर्मा जो का जो लेखन है वह बड़ा ही संजीत की और कह सकते हैं कि मानवी भावों से भरा हुआ है उन्होंने जब कविताएं लिखी तो कविताएं भी इतनी भाव विभूर करने वाली थी और कविताओं में एक तरह की वेदना जो उनके जीवन की वेदना थी जो वो कविताओं में अभिव्यक्त होती हैं उसी प्रकार उन्होंने जो गद लेखन किया उसमें जो संस्मिन लिखे उनमें पशुपक्षियों का ऐसा सजी वर्णन है ऐसा सजी वर्णन दिखाया गया है कि हम उनसे मानव होने की अपेक्षा करने लग जाते हैं जब हम पाठक उसको पढ़ता है तो वह भी सोचने लग कि पसु और पक्षियों को एक मानवी जीव के रूब में दिखाने का प्रयास किया है जैसे हम इस संस्मरन को जान रही है तो हम देख रहे हैं कि जो गिल्लू है उसका रुपांत्रन एक चरित्र के तौर पर किया गया है लेकिन जैसे हम देखते हैं कि हमारे पालतु पक्ष देखना कम मिलता है लेकिन आज जब गिल्लू को जान रहे हैं तो यह भी संभव लग रहा है जी बिल्कुल यही तो विशेषता है महादेवी वर्मा के लेखन की हम कुट्टे को कभी हम कह सकते कि वफादार होता है जम कुट्टे को जादा रखते हैं या हम कभी बिल्ली को को भी रख सकते हैं तो जो गिलहरी है वो कम सुनने में आता है यह कम देखने में आता है जो भाव स्तापित किये मादेवी वर्वाने वह एक अलग तरह के भाव होते और उनको अपने लेखन में अभिवक्त करना यह और भी उनकी खूबी दिखाई पड़ती है इसे ही एक पशू-पक्षी भी एक मानव का कार्य कर रहे है यह पशू-पक्षी जिसे उनको हम बोलता हुआ मैसूस कर रहे हैं ऐसा हम उनके लेखन में पाते हैं इसके बाद आगे के प्रसंग में हम देखते हैं कि गर्मियों में जब दोफेर में काम करती रहती तो किल्लू ने बाहर जाता ने अपने जूले में बेड़ता उसने मेरे निकट रहने के साथ गर्मी से बचने का एक सरुथा नया उपाय खोज निकाला वह मेरे पास रखी सुरही पर लेट जाता और इस प्रकार समीब पी रहता और ठंडक में भी रहता गिल्लू को जो लेखी का है माधिवी वर्मा उनकी निकटता हमेशा प्रियती कि वह केसे ने केसे करके उनके निकट आ जाए गिलेरियों की जीवन की अवधी माधिवी वर्मा कह रिये है कि जो गिलेरियों का जीवन होता है उसकी अवधी दो जागकर हीटर जलाया और उसे उष्णता देने का प्रियास किया अब आप ये कल्पना करके देख सकते हो कि क्या हम उस जो पक्षी है या जो पसु है उसके भाव को हम मैसुस कर सकते हैं कर सकते हैं क्या कि ये जाने वाला है या ये करेगा तो लेकिका ने पहले ही भाप लिया चुकि लेकिका को जो पशु बक्षिते उनसे अत्यदिक प्रेम था वह उनकी विचार या उनकी क्रिया कलापों के माध्यम से उनके विचारों को जान लेती थी या उनके भावों को जान लेती थी तो वह कहरी है कि उसंधायानी गर्मार्ड देने का प्रयास किया परन्ती प्रभात की प्रथम किरन के सपड़ से के साती वह किसी और जिवन में जागने के लिए सौल गया महादेवी वर्मा का यहां कहने का ताथ पर यह है कि उसकी जो मरनासन निस्तितिय वह निकट आ गई और वह जीवन को समाप्त उसने कर दिया उसका जूला उतार कर रख दिया गया है और खिड़की की जाली बंद कर दी गई है परंतु गिलेरियों की नई पीडी जाली के उस पार चिक चिक ही करती रहती है और सोन जूई पर बसंद आता ही रहता है तो कहने का मतलब यह है कि गिल्लो तो चला गया लेकिन जो उसका भाव है या फिर कह सकते हैं कि जो गिलेरियां उनकी प्रजाती है वो उस धरवाजे के या उस खिड़की के आसपास आतर वो चिक चिक करती रहती है वो भाव अभिविक्त करती है साथ ही लेकिका ने सोन जूई जो कह सकते हैं कि जूई की जो बैल थी उसको जोड़ा है तो जो सोन जूई पर बसंद आता ही रहता है तो जो जूई का बदलता है या बैल है वो हम सब्सक्राइस पैम अब्यास में लगी पीली कली को देख लेकिका के मन में कौन से विचार उमढ़ने लगे, जो शुरुआत में लेकिका बटाती है कि सुन्हार की बेल पर वैय आता था चड़ता था कभी मेरे कंदों पर आता था तो लेकिका लेकिका के मन में ये विचार उत्पन होते हैं कि उस सोन जुई को देखकर उसके मन में जो गिलैरिक की याद आती है वै उसको बार-बार वस्मरण हो आती है जिसे वै गिल्लू कहती थी दूसरा प्रश्ण है पाट के आधार पर कोई कोई समाधरित और अनाधरित प्राणी क्यों कहा गया है कोवा जो होता है जो श्राद पक्ष होता है उसमें उसको बड़े आधर की दृष्टी से देखा जाता है और अनादरित इसलिए कहा जाता है कि जो कोवे की काउं काउं होती है वो बड़ी कड़वी लगती है इसलिए जो श्राद पक्ष होता है उसमें उसको बुला कर भोजन दिया जाता है खीर दी जाती है और जब इनके अलावा अगर कोवा आता है तो उसको बड़े तिरसकार के साथ हम देखते हैं जी बिल्कुल गिलेरी के घायल बच्चे का उपचार किस प्रकार किया गया जब गिलेरी का घायल बच्चा कौन है गिल्लू जब घायल हो गया तो लेकिका ने उस का घाव रूई से पोचा उस पर पैंसिलिंग दवा लगाई फिर उसके मुह में दूर डालने की कोशिश की परंतु उसका मुह खुला नहीं रह सका कई घंटे के उपचार के बाद उसे उसने एक बून पानी पिया तीन दिन के बाद उसने आँख खोली और धीरे धीरे वह स्वस्त हुआ लेकीका का ध्यान आकरशित करने के लिए ता गिल्लू क्या करता था अAST करने के लिए गिल्ल으면 कभी उसके पैरों के पास आकर खेलता परदे पर चढ़ जाता कि फिर उसी तेजी से आधर ता वह किसी ने किसी रूप में उनका ध्यान दिन पर कर आशित करना चाहरा था वह इसी तरह से दोड़ भाग करता रहता और जब लेखी का और जब तक वह करता रहता तब तक कि उसको लेखी का पकड़ने के लिए उठ नै जाती अब ये है कि गिल्लु को मुक्त करने की आवशकता क्यों समझी गई और उसके लिए लेखिका ने क्या उपाय किया गिलेरिया जब पशुबक्षी को हम अगर बांध कर रखते हैं तो उनकी जो स्वतंतरता होती है उनका जो स्वभाव है वे खतम हो जाता है तो लेखिका ने सोचा कि अगर मैं गिल्लु को पिंजरे में रखोंगी तो इसकी जो भावनाई है, जो इसका स्वतंत्र शुभाव है, वे समाप्त हो जाएगा, इसलिए लेकिका ने देखा कि गिलेरिया खिड़की की जाली की पास आकर चिक्चिक करती थी, उन्हें देखकर गिल्लू उनके पास आकर बेड़ जाता, क्योंकि वह उनकी प्रजाती तो उनका आपसी वारतला पे होता रहता था उसको इस तरह बाहर निहारते हुए देखकर लेकिका ने इसे मुक्त करना आश्यक समझा फिर लेकिका ने उसको खुला छोड़ दिया लेकिका ने खिडकी की जाली का एक कोना खोल दिया जिससे गिल्लू बाहर आ जा सके उन्होंने एक खिडकी का एक कोने में जाली को खोल दिया ताकि वे बाहर आकर विचरन कर सके और वापस अंदर आ जाए अगला प्रश्ण गिल्लू किन अर्थों में परिचारिका की भूब का निभारा था जब लेखी का ऐस्वस्त हो गई और उनको अस्पताल से घर लाया गया तब है उनकी सिरहने आकर बेट जाता और ननही ननही पंजों से उनके बालों को सहलाता मानों की कोई मनुष्य वत्वेवार कर रहा हो इस प्रकार वह सच्चे अर्थों में परिचारी का की भूमी का निभा रहता है अगला प्रेश्ण है गिल्लू की किन्च इस्टाओं से यह आभास मिलने लगा था कि अब उसका अंत समीप है अब हम हमारी मन में यह उतकंटा होती है यह जानने की जिग्यासा होती है कि लेखिक आखिर लेखिका को केसे पता चला कि गिल्लू क अंत समय समीप है तो वह कहती है उनको इन चीजों से आभास हो गया कि उन्होंने उसने दिन भर कुछ नहीं खाया नहीं बाहर गया और जो वह उचल कूट करता था वह सब उसकी बंद हो गई अंत समय के मुश्किल के बाद भी वह जूले से उतर कर लेखिका के बिस्तर पर आ गया और अपने ठंडे पंजों से उंगले पकड़ कर हाथ से चिपक गया जिससे पहले उसने गाहल अवस्ता में पकड़ा था इससे लग गया कि उसका अंत समीप है अगला प्रशन प्रभात की प्रथम किरन के सपर्स के साथ ही वह किसी ओर जीवन में जागने के लिए सो गया इसका आशे सपस्ट कीजिए सुबह होते ही उसकी म्रत्य हो गई और वह हमेशा के लिए सो गया ताकि वह जीवन कही और जन्म लेकर नए जीवन में वह प्रिवेस कर सके बेहत आत्मी संस्मरण है और जब इसे पढ़ रही है जान रही है तो आप एक संजीदगी मैसूस करते हैं एक सजीव उधारन जो है हमें इसके मार्ध्यम से प्रसुत किया गया और सच्वी लेखी का जो एक रिष्टा कायम करती है एक जानर से और वह भी एक स्वतंत्र रिष्टा हम अकसर देखते हैं कि जब भी हम कोई पालतु पशु या पक्षी रखते हैं तो पक्षियों को पिंजरे में रखना और अगर पशु है तो उसे पट्टे से बांध कर रखना एक मानव स्वभाव में आ जाता है लेकिन लेखी का एक इतने स्वतंत्र विचारों की महिला रही है कि उन्हों ने वो खिड़की खोल दी जिससे की गिल्लों भी बाहर आना जाना कर रहा था बेहत खुशी हुई इस संस्मरण को जानकर और माम जो प्रशन उत्तर थे मुझो लगता है बच्चे अगर हमें दे लिख मिलती है और क्या हमें और इस पार्ट के माध्यम से बताने का प्रयास किया गया है NCRT के पुस्तकों में जी इस पार्ट का जो महतु है अत्यदिक महतु है इसलिए NCRT के पुस्तकों में आया है और महादेवी वर्मा का जो लेखन है आप देख सकते हैं कि किस प्रकार उन्होंने पसु को भी बोलता हुआ उन्होंने दिखाने का प्रयास किया है किस प्रकार जो हम यह देख सकते हैं कि जो भावनाई मनुश्यों में होती है वही पसु पक्षियों में होती है अंतर इतना है कि हम वाक होते हैं और वह मूख होते हैं हम बोल सकते हैं और वह नहीं हम अपनी अभिवेक्ति कर सकते हैं और वह अपनी अभिवेक्ति नहीं कर सकते हैं तो इस जो इसका जो भेद है या इसमें जो अंतर है महादेवी वर्मा ने इसको पाटने का प्रियास किया है उन्होंने पशुपक्षियों में जो मूख बोली है उसको अभिवक्त करने का उन्होंने प्रयास किया है जानवर में भी वही सव्वेदना होती है जो मनुश्यों में होती है बस हम उनको महसूस नहीं कर पाते हैं जैसे गाय होती है वह भी कभी अपने मालिक से अगर उनको जादा ही लगाव हो गया तो वह उनका इंतजार करती रहती है किसी भी पशुपक्षी को देख लीजिए उसको कुट्टे को देख लीजिए कुट्टे के बारे में तो कहा जाता है कि बहुत वफादार प्राणी होता है तो यह सब जो इनका जो संस्म्रण है इनकी यही विशेष्टा है कि उन्होंने एक खाई को पाड़ दिया जो पशुपक्षी और मनुश्य के भीतर होती है और चूंकि महादेवी वर्मा महादेवी वर्मा ने अपने लेखन में इन चीजों को अत्यदिक उभारने का प्रयास किया है क्योंकि यह संस्म्रण में जो अनुभवात्मक अनुभव होते हैं वो इसमें दिखाए जाते हैं जिनमें कल्पना का स्तान नहीं होता और वास्त्रिक्ता होती है तो उन्होंने वास्त्रिक्ता पूर्ण अपने जीवन से जुड़े हुए अनभो को संस्मरण में दिखाने का प्रयास किया और इसकी एक जहांकी हमें गिल्लू में दिखाई पड़ती है वाके इमाम बहुत खूबसूरत रहा इस विशय को जानना और किस तरह से बच्चे भी संस्मरण लिख सकते हैं अपनी यादों को जो है एक यात्रा के तौर पर औरों के लिए प्रस्तुत कर सकते हैं और बादने आप चाहें तो उन्हें अपने अध्यापक अध्यापिकाओं से भी साचा कर सकते हैं यह आप एक काम की तौर पर भी इस पर कारे कर सकते हैं यहां पर बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे डॉक्टर वंदना शर्मा का माम नमस्कार आप सभी को एक बार पुना बतादू कि माम NCRT विभाग के भाशा शिक्षा विभाग से असिस मिन्टों में आपके लिए एक बार फिर एक और नया सत्रेग नए विशे के साथ लेकर जुड़ते हैं यह होगा कक्षा दस की बच्चों के लिए साइंस का एक चाप्टर दा फंडरमेंटल यूनिट आफ लाइफ पार्ट तू तो हम पार्ट वन को भी समराइज करेंगे औ हमारे उफीशल यूट्यूब चानल्स पर इस लिंक पर जाकर उसे देख भी सकते हैं और पार्ट तू में आज बहुत कुछ नया जरूर है आपके लिए इसलिए आप हमारे अगली सत्र से भी जुड़ें और अपने प्रशनों के जरिए इन लाइव इंटरेक्टिव सत्रो का हिस्सा भी बने मैं सुचन राजपुत इस सत्र से आप सभी से चाहूंगे अनुमती नमस्कार